Hello friends, welcome to my YouTube channel Education Adda. Friends, मैं आपके लिए आज बाल विकास का सिलेबस लेकर आई हूँ Ctet Junior के लिए। फ्रेंड्स, इसके प्रीवियस वीडियोस में मैं मैथमेटिक्स एंड साइंस का भी सिलेबस लेकर आई हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बाल विकास और अध्यापन, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी, इसमें फ्रेंड्स थर्टी क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें से ये क्वेश्चन जो है सेक्शन वाइज डिवाइड रहता है। फिफ्टीन क्वेश्चन जो होते हैं इसमें ये चाइल्ड डेवलपमेंट से आते हैं एंड जो बाकी जो फाइव क्वेश्चन होते हैं वो समावेशी शिक्षा से आता है और बचे हुए जो दस क्वेश्चंस होते हैं वो फ्रेंड्स आपके पेडागॉजी सेक्शन से आता है। तो बाल विकास एवं प्रारंभ प्रारंभिक विद्यालय का बालक, इसमें क्या आता है, सबसे पहले इंग्लिश हिंदी दोनों में है ये आपको syllabus. Child development elementary education child, सबसे पहले क्या है, concept of development and its relationship with learning, विकास की अवस्था तथा अधिगम से उसका संबंध। Principle of the development of children, बालक के विकास के सिद्धांत। Influence of heredity and environment, आनुवंशिकता और पर्यावरण का प्रभाव। Socialization process, social world, children, teachers, parents and peers, सामाजिकीकरण, दबाव, सामाजिक विश्व और बालक, शिक्षक, अभिभावक और मित्रगण। पियाजे, कोहलबर्ग एंड वाइगोत्स्की, इनके कंस्ट्रक्शंस एंड क्रिटिकल परसेप्टिव्स ये आएँगे। मीन्स पियाजे, कोहलबर्ग और वाइगोत्स्की के निर्माण और इनके विवेचित संदर्भ। फिर है हमारा concept of child centred and progressive education, बाल केंद्रित और प्रगामी शिक्षा की अवधारणाएँ। Critical perspective of the construct of intelligence, बौद्धिकता के निर्माण का विवेचित संदर्भ। मल्टी डायमेंशनल इंटेलिजेंस, बहुआयामी बौद्धिकता। लैंग्वेज एंड थॉट, भाषा और चिंतन। Gender as a social construct, that is gender roles, gender bias and educational practice, समाज निर्माण के रूप में लिंग, लिंग की भूमिकाएँ, लिंग पूर्वाग्रह और शैक्षिक व्यवहार। फ्रेंड्स, इससे क्वेश्चन बहुत बनता है लिंग पूर्वाग्रह से।
Individual differences among learners, understanding differences based on diversity of language, caste, gender, community, religion etcetera. शिक्षार्थियों के मध्य वैयक्तिक विभेद, भाषा, जाति, लिंग, समुदाय, धर्म आदि की विविधता पर आधारित विभेदों को समझना। Distinction between assessment for learning and assessment of learning, social based assessment, continuous and comprehensive evaluation, perceptive and practice. अधिगम के लिए मूल्यांकन और अधिगम के मूल्यांकन के बीच अंतर, विद्यालय आधारित मूल्यांकन, सतत और व्यापक मूल्यांकन, इसके संदर्भ और व्यवहार। ये हमेशा आता है सतत और व्यापक मूल्यांकन से question. Formulating appropriate questions for assessing red, uh, red lines, readiness levels of learners for enhancing learning and critical thinking in the classroom for assessing learner achievement. शिक्षार्थियों की तैयारी के स्तर के मूल्यांकन के लिए कक्षा में शिक्षण और विवेचित चिंतन के लिए तथा शिक्षार्थी की उपलब्धि के लिए उपयुक्त प्रश्न तैयार करना। अब समावेशी शिक्षा से क्वेश्चन बनता है। समावेशी शिक्षा की अवधारणा तथा विशेष आवश्यकता वाले बालकों की, बालकों को समझना। Concept of inclusive education and understanding children with special needs. तो इसमें फाइव क्वेश्चंस आते हैं। Addressing learners from diverse backgrounds including disadvantaged and deprived. गैर लाभप्रद और अवसर वंचित विद्यार्थियों सहित विभिन्न पृष्ठभूमियों से आए शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को समझना। Addressing the needs of children with learning difficulties, impairment etcetera. अधिगम संबंधी समस्याओं, कठिनाई रखने वाले बालकों की अवधारणाओं को समझना। Addressing the talented, creative, specially abled learners. मेधावी, सृजनशील, विशिष्ट प्रतिभावान शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को समझना। तो जैसा कि ये टॉपिक जो है ये समावेशी शिक्षा से इतने टॉपिक्स आते हैं। अब लास्ट है हमारा अध्ययन और अध्यापन, पार्ट सी। फ्रेंड्स, इससे जो है वो टेन क्वेश्चंस बनते हैं, तो दस क्वेश्चंस जो हैं वो इससे बनते हैं।
लर्निंग एंड पैडागॉजी सेक्शन से। तो इसमें से आता है क्या क्या? How children think and learn, how and why children fail to achieve success in school performance. बालक किस प्रकार सोचते और सीखते हैं, बालक विद्यालय प्रदर्शन में सफलता प्राप्त करने में कैसे और क्यों असफल होते हैं। Process of teaching and learning children's strategies of learning, learner learning, learning as a social activity, social context of learning. शिक्षण और अधिगम की बुनियादी प्रक्रियाएँ, बालकों की अध्ययन कार्यनीतियाँ, सामाजिक क्रियाकलाप के रूप में अधिगम, अधिगम के सामाजिक संदर्भ। Child as a problem solver and a scientific investigator, एक समस्या समाधानकर्ता और एक वैज्ञानिक अन्वेषक के रूप में बालक। Alternative concepts of learning in children, understanding children's errors as as significant steps in the significant steps in the learning processes. बालकों में अधिगम की वैकल्पिक संकल्पना, अधिगम प्रक्रिया में महत्वपूर्ण चरणों के रूप में बालक की त्रुटियों को समझना। कॉग्निटिव एंड इमोशंस, बोध और संवेदनाएँ। मोटिवेशन एंड लर्निंग, प्रेरणा और अधिगम। Factors contributing to learning, personal and environmental. अधिगम में योगदान देने वाले कारक निजी एवं पर्यावरणीय। फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का syllabus से रिलेटेड वीडियो। इसमें हमने आपको जो भी syllabus बताया इससे तो क्वेश्चन बनते हैं, प्लस आपको पेडागॉजी सेक्शन में प्रीवियस क्वेश्चन को लगाने पर बहुत कॉन्सेप्ट क्लियर होता है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching.